Hello friend, welcome back to the brand new video. और की हालचाल, अगर आप इंडिया से कभी बाहर गए हैं और आपने वहाँ के रोड पर देखी होंगी indian cars, हाँ जी वही सेम indian cars जो आपको इंडिया में देखने को मिलती थी, लेकिन वो कार्स वहाँ किसी और नेम के साथ हैं, तो उसमें सरप्राइज होने की कोई बात नहीं, क्योंकि बहुत सारे कार ब्रांड्स ऐसा करते हैं, क्योंकि जब वो अपनी कार मल्टीपल मार्केट्स में लॉन्च करते हैं तो वो अपनी कार के नेम भी चेंज कर देते हैं उस कंट्री के हिसाब से, जिससे वहाँ की लोकल पॉपुलेशन अट्रैक्ट हो पाए और वो इंक्रीज करे उनकी सेल्स फिगर्स को। और कभी-कभी तो ऐसा भी होता है कि आपने एक ऐसी कार देखी हो फॉरेन मार्केट्स में जो इंडिया के अंदर डिसकंटिन्यू कर दी गई हो। तो इसके पीछे काफ़ी रीज़न होते हैं कि क्यों कार कंपनीज ऐसा करती हैं और ऐसी कौन-कौन सी कार्स हैं जो इंडिया में सोल्ड हुई हैं और वो दूसरी कंट्री में किसी और नाम से जानी जाती हैं। तो आज इस वीडियो में हम वही जानेंगे। तो शुरू करते हैं अपनी video. The 10 popular Indian cars are known by different names in other countries. तो इसके पीछे मैंने बताया कि मल्टीपल रीजंस हैं जिसकी वजह से मैन्युफैक्चरर जो होते हैं अपने नेम को चेंज करते हैं उस कंट्री के हिसाब से। सबसे पहला रीज़न आता है नेम चेंज करने का कि उस रीजन की पॉपुलैरिटी की वजह से और वहाँ की जो कस्टमर बेस है वो उससे अट्रैक्ट हो पाए उस नेम के साथ और जिससे इंक्रीज हो उनकी सेल्स फिगर्स, इसलिए कंपनीज अपने नेम चेंज करती हैं। दूसरा रीज़न आता है कि कार वो पहले से ही है उस मार्केट के अंदर और सक्सेसफुल भी है, लेकिन उसके बावजूद उनको एक नेक्स्ट जनरेशन लॉन्च करनी होती है तो वो उसको डिफरेंट नेम के साथ लॉन्च करते हैं। जैसे कि आपको मैंने पिछली वीडियो में बताया था अल्टो वाली कहानी में, तो अल्टो की इवोल्यूशन की वीडियो आपको right hand side I button में मिल जाएगी। और थर्ड रीज़न आता है Trademark इशू। हाँ जी, कॉपीराइट इशू, जैसे हम यूट्यूब में बोलते हैं कॉपीराइट, ऐसे ही बहुत सारी कंपनीज अपने नेम का ट्रेडमार्क ले लेती हैं। फॉर एग्जांपल हम बात करते हैं टाटा की, तो टाटा की हैरियर जो है वो इंडिया में ट्रेडमार्क करी गई है। बाकी ऐसी ही सेम कार टोयोटा के पास भी है इसी नेम के साथ, जिसका नाम हैरियर है, लेकिन वो फॉरेन मार्केट्स में उन्होंने ट्रेडमार्क कर रखी है और उस मार्केट में कभी भी टाटा अपनी हैरियर को लॉन्च नहीं कर सकता एज अ हैरियर। तो आप समझ गए होंगे कि ट्रेडमार्क इशू की वजह से भी कंपनीज अपने नेम चेंज करती हैं। सो नंबर 1 पर आती है Hyundai Verna। हाँ जी, Hyundai Verna को आप इंडिया में काफ़ी पहले से जानते हो और इस कार को फॉरेन मार्केट में Hyundai Accent के नाम से जानते हैं। और अब आप कहोगे Hyundai Accent तो यार एक अलग कार है, तो ये कैसे हो सकता है? हाँ जी, Hyundai Verna को फॉरेन मार्केट में Hyundai Accent ही कहते हैं, लेकिन जो इंडिया में हम एसेंट को जानते हैं वो हम उस कार को जानते हैं जैसे कि आप देख रहे हैं। और ये कार मारुति एस्टीम को कंपटीशन देती थी उस समय। और इंडिया के अंदर Hyundai ने अपनी वरना को लॉन्च करा था 2006 के अंदर, क्योंकि इससे पहले ही Hyundai Accent भी आती थी मार्केट में और ये वही सेगमेंट में आई थी जो कि पहले से अपनी Hyundai Accent थी। और Hyundai Accent पहले से इंडियन मार्केट में थी, इसलिए Hyundai को अपना नेम चेंज करना पड़ा अपनी नेक्स्ट जनरेशन कार का Hyundai Verna। वैसे ये कार globally Hyundai Accent के नाम से जानी जाती है। फिर बाद में एसेंट डिसकंटिन्यू हो गई थी 2013 के अंदर, जो कि इंडिया वाली एसेंट है, लेकिन ऐसा इंटरनेशनल मार्केट में नहीं हुआ। लेकिन इंटरनेशनल मार्केट में एसेंट जो है वो चलती आ रही है, जिसे आज हम वरना के नाम से जानते हैं। तो आप बिल्कुल सरप्राइज नहीं होना अगर आप Hyundai Accent type करते हो गूगल सर्च पर और सर्च रिजल्ट के अंदर आपको Hyundai Verna की इमेजेस देखने को मिले तो।
Number 2, Ford Endeavour as Ford Everest. हाँ जी, इस व्हीकल के बारे में हम कैसे भूल सकते हैं। ये व्हीकल मेरे तो बिल्कुल ख्वाबों में है यार। मैं बस सोच रहा था कैसे कैसे पैसे इकट्ठे कर लूँ और उसके बाद ये बस बाय ही करने वाला था यार, जितने में चली गई है। तो फोर्ड एंडेवर इंडिया की काफ़ी फेमस कार है और इंडिया में इसको लोग बहुत अच्छे से जानते हैं। इसकी फर्स्ट जनरेशन इंडिया में 2003 के अंदर लॉन्च हुई थी और ये same car Ford Endeavour 200 markets में सोल्ड होती है एज फोर्ड एवरेस्ट। हाँ जी, ये फुल साइज SUV है जो 5 डोर वर्जन में आती है। इसका पिकअप ट्रक वर्जन भी काफ़ी पॉपुलर है जिसे फोर्ड रेंजर कहते हैं। तो फोर्ड एंडेवर जो इंडिया में थी उसको फोर्ड एवरेस्ट के नाम से जानते हैं फॉरेन मार्केट में। Number 3, Maruti 800 as Suzuki Alto in Japan and Suzuki Mehran in Pakistan. अब थोड़ा सा ध्यान से सुनिए। हाँ जी, एक ऐसी इंडिया की कार जिसने इंडियन ऑटोमोबाइल सीन को ही चेंज करके डाल दिया था। हाँ जी, 800 सीसी के इंजन के साथ आती थी मारुति 800 और ये 1983 में लॉन्च हुई थी इंडिया के अंदर। और ये कार्स को पीपल्स कार कहा गया था इंडिया में। इंडिया में लॉन्च होने से पहले ही यही सेम कार इंटरनेशनल मार्केट में भी एग्जिस्ट करती थी। हाँ जी, जापान में 1979 के अंदर सुजुकी ने अपनी अल्टो को लॉन्च करा था जो कि एक्चुअली मारुति 800 ही थी। और जबकि जिस अल्टो को हम जानते हैं वो तो एकदम डिफरेंट कार है, यानी वो नेक्स्ट जनरेशन थी मारुति 800 की। और मारुति 800 इंटरनेशनल मार्केट में सुजुकी अल्टो के नाम से बिकती थी। और हम बात करें अगर अल्टो की तो उस पर मैंने एक अलग वीडियो बनाई है जिसकी वीडियो आप देख सकते हो right hand side I button में जाकर। और अल्टो नाम काफ़ी रिनाउंड है और ग्लोबली इसको काफ़ी ज़्यादा जाना जाता है। और पाकिस्तान में जो मारुति 800 थी उसको सुजुकी मेहरान नाम से लॉन्च करा गया था 1984 में और ये पाकिस्तान के अंदर भी काफ़ी फेमस है। तो मारुति 800 के नाम सुजुकी अल्टो और सुजुकी मेहरान था अलग अलग कंट्रीज और अलग अलग डिफरेंट रीजन्स में। Number 4, Honda Jazz as Honda Fit. Jazz एक ऐसा मोनिकर है जो होंडा ने काफ़ी वेरियस प्रोडक्ट में यूज़ करा है सालों तक। और अगर बात करें हम टाइनी हैचबैक से लेकर मोटरसाइकिल तक या यूटिलिटी व्हीकल्स तक और यहाँ तक कि स्कूटर तक, तो होंडा ने इस जैज़ वर्ड का यूज़ करा है। तो जब होंडा एक प्रीमियम हैचबैक लॉन्च कर रही थी इंडिया के अंदर, तो होंडा ने डिसाइड करा उसको एक ऑलरेडी फेमस नेम देना चाहिए जो कि South East Asian, European and Middle Eastern countries में फेमस है और यहाँ तक कि इंडिया में भी। हालांकि होंडा जैज़ जो इंडिया में है उसका एक अलग नाम है फॉरेन कंट्रीज़ में जिसको बोलते हैं होंडा फिट, यानी कि अमेरिका और जापान जैसी कंट्रीज़ में इसको होंडा फिट के नाम से जाना जाता है। Number 5, Honda City ZX as Honda Fit Aria in Japan. Honda City ZX जो थी वो एक फेमस कार थी इंडिया के अंदर और इसमें वही सेम प्लेटफॉर्म मिलता था जो कि फर्स्ट जनरेशन होंडा फिट या फिर होंडा जैज़ को मिलता था। और हम बात करें अगर इसके डेब्यू की तो ये बैंकॉक की मोटर शो में 2002 के अंदर डेब्यू करी गई थी और ये कार वहां से एक्सपोर्ट कर कर जापान में सोल्ड होती थी होंडा फिट आरिया नाम से। तो आपने देखा जो कार इंडिया में होंडा सिटी ZX नाम से फेमस थी या फिर वो बिकती थी उसको होंडा फिट आरिया के नाम से बेचा जाता था जापान के अंदर। Number 6, Volkswagen Vento as Volkswagen Polo sedan. Volkswagen Vento एक सीडान थी जो इंडिया में काफ़ी समय तक सोल्ड हुई और ये उसी सेम प्लेटफॉर्म पर बेस्ड थी जिस पर फॉक्सवैगन पोलो थी, बस इसमें एक एक्सटेंडेड व्हील बेस मिलता था और एक अलग से डिक्की, यानी फॉक्सवैगन पोलो को स्ट्रेच कर कर ही इस कार को बनाया गया था।
और इसलिए ही बहुत सारी countries like Thailand, South Africa, Russia, इन सब कंट्रीज़ में फॉक्सवैगन वेंटो को पोलो सिडान के नाम से बेचा जाता था। और पोलो मॉनिकर काफ़ी ज़्यादा फेमस है, आपको पता ही है, और इसलिए ही इस फेमस रिनाउंड नेम को फॉक्सवैगन ने अपनी सिडान के साथ यूज़ करा एज पोलो सिडान, जो कि हमारे इंडिया में फॉक्सवैगन वेंटो के नाम से आती थी। आपको अलग से एक एक्स्ट्रा हिंट और देता हूँ कि जो वेंटो नेम था जो इंडिया में, उस नेम को भी रीबैच करके दूसरी मार्केट्स में फॉक्सवैगन जेटा के लिए यूज़ करा गया था दूसरी मार्केट्स के अंदर। Number 7, Toyota Fortuner S Toyota SW4। हाँ जी, हाईली पॉपुलर SUV Toyota की तरफ से आने वाली, जो कि साउथ ईस्ट एशियन मार्केट में काफ़ी फेमस है और इसे हम जानते हैं फॉर्च्यूनर के नाम से। हाँ जी, अगर आपने देखा होगा बहुत सी मार्केट्स में फॉर्च्यूनर सोल्ड होती है और बहुत सी मार्केट्स में भी इसका नाम फॉर्च्यूनर ही है और जो नेम फॉर्च्यूनर है वो ड्राइव करा गया है वर्ड फॉर्च्यून से। लेकिन बहुत सारी कंट्रीज़ हैं लाइक ब्राज़ील, अर्जेंटीना, जहां ये कार डेवलप और सोल्ड की जाती है, वहां इसका नाम है SW4। Number 8, MG Hector S Baojun 530 और Chevrolet Captiva. MG motor India के अंदर कुछ सालों पहले ही आई है और आते ही अच्छी खासी सेल्स फिगर भी करने लगी। और आपको पता भी होगा ये ब्रिटिश कंपनी थी, लेकिन ये अब करंटली ओन करी जाती है चाइनीज ऑटोमोटिव कंपनी सियाक द्वारा, SIAC। सो जो MG Hector India में सोल्ड होती है वो इस ब्रांड की ही कार है, यानी सियाक ने उसका ऑथेंटिक पेटेंट ले रखा है। और ये सेम कार इंडिया से बाहर यानी चाइना में बाओजोन 530 के नाम से सोल्ड होती है इस कंपनी द्वारा। और इस कार का एक रीबैज वर्जन भी है जो कि सोल्ड होता है दूसरे रीजन्स में एस शेवरले कैप्टिवा, जो कि शेवरले कैप्टिवा की लास्ट जनरेशन थी। Number 9, Maruti Ritz AKA the Suzuki Splash. Maruti एक one of the most love brand रहा है हमारे इंडिया के अंदर और इंडियन कार मार्केट में। मारुति सुजुकी ने 2009 के अंदर मारुति रिट्स लॉन्च करी थी इंडिया में, और वैसे ये जो कार थी वो जापानीज सुजुकी स्प्लैश थी, यानी जापान के अंदर इसे सुजुकी स्प्लैश नाम से बेचा जाता था। और ये क्रॉसओवर हैचबैक थी जिसमें आपको 1.2 लीटर का के सीरीज पेट्रोल इंजन मिलता था और एक 1.3 लीटर का डीजल पावर ट्रेन। जो रिट्स है वो काफ़ी पॉपुलर कार थी, लेकिन वो इतनी फेमस नहीं हो पाई इसके लुक्स की वजह से, क्योंकि जो इसका रियर का लुक था काफ़ी लोगों को पसंद नहीं था, इस वजह से इसकी ज़्यादा फेमस नहीं हुई। और जो अगर बात करें इसकी नेक्स्ट जनरेशन की, तो अभी इंडियन मार्केट में इसकी नेक्स्ट जनरेशन इग्निस है और ये ग्लोबल मार्केट में सोल्ड होती है। Number 10, Chevrolet Tavera AKA Isuzu Panther. हालांकि शेवरले अब इंडिया में काम नहीं करती है और ना ही कोई कार बनाती है, क्योंकि इनके काफ़ी सारे डेवलपमेंट प्लान थे कंट्री के अंदर, लेकिन वो सक्सेस नहीं कर पाए, जैसे कि और कंपनी के नहीं कर पाए लाइक फोर्ड। लेकिन शेवरले इंडिया में काफ़ी समय तक रही है। तो जब टोयोटा की क्वालिस बहुत चल रही थी इंडियन मार्केट के अंदर, तो उसकी सक्सेस को सेलिब्रेट करने के लिए या उसके फ़ायदा उठाने के लिए टोयोटा क्वालिस का तो शेवले ने इसुजू की एक कार पैंथर को उतारा इंडियन मार्केट के अंदर, जो कि इंडोनेशिया में इसुजू पैंथर नाम से सोल्ड होती थी। उसी सेम कार को इंडिया के अंदर टवेरा के नाम से बेचा गया और इस कार ने काफ़ी अच्छा करा और काफ़ी सक्सेस पाई इंडिया के अंदर और इसकी काफ़ी रिच हिस्ट्री है। हाँ जी, आप शेवले टवेरा के बारे में वीडियो देख सकते हो जो कि right hand side I button में मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन में भी। तो यही थी पॉपुलर इंडियन 10 कार्स जो कि दूसरी कंट्रीज़ में डिफरेंट नेम से जानी जाती हैं। और अगर आप चाहते हैं इसका पार्ट 2 आए तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करें अभी से और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ऐसी ही अमेजिंग वीडियोस देखते रहने के लिए बेल आइकन के साथ। Thanks for watching.